Hello friends, warm welcome to my channel. दोस्तों आज वीडियो में हम बात करने वाले हैं Orient Green Power लिमिटेड के राइट्स इशू के बारे में। सो, दोस्तों इससे पहले जब इसका राइट्स इशू आया था which is just two months back, मैंने बैक टू बैक बहुत सारे वीडियोस आपके लिए बना के अपलोड किया था ताकि आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिले, राइट्स में कैसे पार्टिसिपेट करना है, राइट्स एंटाइटलमेंट अगर आपको मिल रहा है तो उसको कैसे बेचना है, किस तरह से आप आपके एसबा नेट बैंकिंग अकाउंट से आप अप्लाई कर सकते हो, सारी चीज़ें मैंने कवर की थी। तो आप अगर चैनल के पुराने वीडियोस को जाके देखना चाहते हो, क्योंकि ज़रूरी ये है कि आप थोड़ा सा थ्योरी समझो हमेशा, ताकि नेक्स्ट टाइम कभी भी कोई भी ऐसा कंपनी का राइट्स आए तो आपको ज़्यादा इधर उधर वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े, आप खुद से ही अपना कर सको। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ओरिएंट ग्रीन के में हम मैंने दो डिटेल्ड वीडियोस बनाए थे, एक अगस्त 21 को, एक अगस्त 28 को, और कुछ क्यू एन ए क्वेश्चंस के जवाब भी मैंने दिए थे सितंबर में। तो ये वीडियोज़ आप जाके ज़रूर चेक करें और इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आपको थोड़ा सा ईजी पड़ जाए। अभी हम आगे क्या बात करेंगे कि ये जो कंपनी ने अपना राइट्स इशू पहले लिया था, वहाँ पे थोड़ा सा इनको फंड की ज़रूरत थी 230 करोड़ के आसपास। तो यहाँ पे जो इशू का फेस वैल्यू था वो 10 का ही था, अभी भी 10 का ही फेस वैल्यू है। एंड ये जो इशू था ये आपका क्रेडिट डेट था 27 सितंबर, लिस्टिंग डेट था 29 सितंबर। तो 29 सितंबर पकड़ के चल सकते हैं, सितंबर के एंड तक ये राइट्स क्लोज हुआ था। उसके बाद अक्टूबर का एक महीने का गैप था एंड आज नवंबर 5 तारीख को मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो आप देख सकते हो जस्ट एक महीने के बाद ही कंपनी फिर से यहाँ पे फंड रेजिंग कर रही है। इस बार क्या फंड रेजिंग कर रही है, पिछले बार 230 करोड़ का फंड रेजिंग था, अभी जो कंपनी फंड रेजिंग कर रही है that is equivalent to 250 crore rupees. तो ये जो सर्कुलर आप देख सकते हो मैंने ओपन करके रखा हुआ है, ये आपको बीएसई के वेबसाइट पे मिल जाएगा। ये फर्स्ट नवंबर का सर्कुलर है। यहाँ पे कंपनी के बोर्ड मीटिंग में कंपनी ने ये बताया था कि वो यहाँ पे राइट्स इशू लेके आने वाले हैं। राइट्स इशू क्या प्राइस होगा, किस रेंज पे आपको मिलेगा अप्लाई करने का, वो सारे information over the period of time company declare करने वाली है। लेकिन at this point in time जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आप देख सकते हो यहाँ पे जो राइट्स इशू कंपनी लेके आएगी that is 225 crore rupees. तो ऑब्वियसली पिछले बार 230 करोड़ था, इस बार 225 करोड़, तो एग्जैक्टली सिमिलर प्राइस पैटर्न आप देख सकते हो। <clears throat> पिछले बार जब शेयर का मैंने डिस्कस किया था, ऑब्वियसली वो शेयर आप आ, का ऑलमोस्ट जो शेयर का प्राइस था वो फिफ्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन के आसपास ट्रेड कर रहा था। अभी भी शेयर का अगर आप प्राइस देखो उसी रेंज पे ट्रेड कर रहा है। एंड आप देख सकते हो यहाँ एक अपर सर्किट लगा हुआ है because यहाँ पे वो न्यूज़ आने के बाद में वो मूव हुआ है। तो यहाँ पे जो कंपनी का राइट्स इशू का प्राइस होने वाला है लगभग लगभग पिछले बार जैसा ही होगा। तो यहाँ पे पिछले बार आप देख सकते हो यहाँ एंटाइटलमेंट का एक रेशियो तो बताया गया था 1962, एंड यहाँ पे राइट्स का जो प्राइस है वो भी आपको बताया गया था। राइट्स का प्राइस कैसे डिसाइड होता है वो ऑब्वियसली कंपनी अपने प्रीमियम वैल्यू पे डिफाइन डिफाइन करती है, तो वो आपको over the period due course of time आपको पता चल जाएगा। तो पिछले बार जो राइट्स का कंपनी ने दिया था वो टेन रुपीज़ पर शेयर के प्राइस पे था, पंद्रह रुपये का शेयर था। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको 33% तक का डिस्काउंट मिला था। पंद्रह का शेयर था वो आपको दस रुपये में मिला था। अभी भी शेयर वही पंद्रह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो this time also it is expected that company will come back again at the same price, ten रुपये के प्राइस पे। तो 33% तक का आपको डिस्काउंट फिर से मिल सकता है एंड एग्जैक्टली सेम प्रोसेस होने वाला है।
कैसे अप्लाई करना है, कब तक अप्लाई करना है, ये सारी चीज़ें अभी मैं आपके साथ शेयर नहीं कर सकता क्योंकि उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये सब जानना कि रिकॉर्ड डेट कब है, बिड कब ओपन होगा, रिनंसिएशन कब होगा, ये सारे information company over the period of time जब अपना आगे का बोर्ड मीटिंग होगा तब वो बताने वाली है। क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे हर एक चीज़ अभी नॉट एप्लीकेबल किया हुआ है। कंपनी ने अभी तक यहाँ पे कोई डेट हमको बताया नहीं है, लेकिन कंपनी ने इतना ज़रूर बताया है कि 225 करोड़ का कंपनी राइट्स इशू फिर से लेके आ रही है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन अभी आपके काम का है। ये वीडियो मैंने स्पेसिफिकली इसीलिए बनाया है क्योंकि बहुत सारे लोग होंगे जिनको इंटरेस्ट है अप्लाई करने का, तो आपके पास होमवर्क करने का काफ़ी टाइम है। आप पुराने चैनल के वीडियोस को ज़रूर देखें, जो ये लास्ट टू लास्ट मंथ जो राइट्स इशू आया था, exactly copy paste same process होने वाला है, सेम फंड होने वाला है, सेम प्राइस रेंज होने वाला है, कोई डिफरेंस नहीं है। तो अगर आपको कुछ भी डाउट है आप जाके बेझिझक उसको चेक कर सकते हो। आप देखिए बहुत सारे लोगों ने इस वीडियो को देखा था, आप देख सकते हो अठारह हज़ार लोगों ने इस पहले वाले वीडियो को देखा था। जो दूसरा वाला वीडियो मैंने बनाया था ओरिएंट ग्रीन का, उसका भी आपको मैं दिखा देता हूँ। तो ओरिएंट ग्रीन का जो मैंने दूसरा वीडियो बनाया था जिस पे और डिटेल्स मैंने कैसे अप्लाई करना है वो बताया था, उसमें देख सकते हो आप चौबीस हज़ार लोगों ने इसको व्यू किया था। तो ऑब्वियसली काफ़ी लोगों ने इसको देखा है, काफ़ी लोगों को इससे मदद भी मिला होगा। तो अगर आप उस वीडियो को जाके चेक करें तो आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो का कंटेंट लॉजिकल लगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें एंड बेल आइकन प्रेस करके रखें ताकि कभी भी कोई भी फॉलोअप वीडियो हो आपको नोटिफिकेशन मिले एंड आप कोई इंपॉर्टेंट स्टेप मिस ना करो। <clears throat> कोई भी शेयर बाई करो, सेल करो, कुछ भी करो, आप क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछते हो, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आप वीडियोस बाद में देखते हो। आप एक बार एग्जीक्यूट हो जाता है उसके बाद आप वीडियो चेक करके आप उसका स्टेप्स या फिर उसका जो फॉल्ट है उसको रेक्टिफाई करने की कोशिश करते हो। लेकिन सजेशन यही है कि आप वीडियो पहले देखा करो ताकि आपको समझ में आ जाए कि क्या करना है क्या नहीं करना है। उम्मीद करता हूँ ये लॉजिकल लगा आपको बातें। एंड आपको अगर कोई भी क्वेरी हो, आपको पता है मेरे चैनल का स्पेशलिटी यही है कि मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ, सारे कमेंट रिप्लाई भी करता हूँ। कोशिश करूँगा जल्द से जल्द जो भी आपके क्वेरीज हो उसको दूर करूँ। एंड कोई भी सजेशंस हो, कोई अलग टॉपिक हो जिस पे आप चाहते हो मैं वीडियो बनाऊँ, तो वो भी ज़रूर मेंशन करिए। वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं हाजिर होता हूँ एक और कंटेंट लेके। Take care.